गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanXp. तो फ्रेंड्स, आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे, जो कि सात अप्रैल ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए थे, बट क्वेश्चंस हमें थोड़े से लेट मिले, जिसकी वजह से कल के पेपर सोल्यूशन की क्लास में इन क्वेश्चंस को हम डिस्कस नहीं कर पाए थे। बट इनमें से कई सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि काफ़ी यूनिक है, इस वजह से मुझे लगा कि आप सभी के साथ शेयर करना चाहिए। तो आइए सबसे पहले इन क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चंस भेजे हैं अंशु वर्मा ने। सबसे पहला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में माइक्रोज विकल्प किस मेन्यू के अंदर होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टूल्स। माइक्रोज का जो विकल्प होता है वो टूल्स मेन्यू के अंदर होता है। आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे राइटर ओपन किया, हम जाएंगे टूल्स मेन्यू के अंदर और इसके अंदर आपको माइक्रोज का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से आप माइक्रोज को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए माइक्रोज का ऑप्शन दिया गया है, ये टूल्स मेन्यू के अंदर होता है। और अगला क्वेश्चन इन्होंने भेजा है, लाइनक्स में कितने रन लेबल होते हैं? कई बार मैंने अपनी क्लासेस में बताया था सेवन, इन्होंने लिखा भी था, बिल्कुल सही आंसर दिया इन्होंने, सेवन होते हैं टोटल रन लेबल्स। और इसमें जो रन लेबल होते हैं वो जीरो से स्टार्ट होता है, zero one two three four five six, total seven run label होते हैं। और अगला क्वेश्चन इनका था shortcut key of paste unformatted text. तो इसका राइट आंसर मैंने यहाँ पे लिख दिया है, control plus alt plus shift plus V, ये होता है टेक्स्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट के लिए। तो याद रखिए क्वेश्चन पहले भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन इन्होंने भेजा था डीएनएस का फुल फॉर्म। तो डीएनएस का फुल फॉर्म होता है डोमेन नेम सिस्टम। और अगला क्वेश्चन है पेटीएम ने गोल्ड लॉन्च किया है। तो ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया बट अलग अलग तरह से पूछा जाता है। पेटीएम के माध्यम से आप गोल्ड भी परचेज कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्रू। ये ट्रू फॉल्स में पूछा गया होगा। और अगला बेसिक क्वेश्चन है जो कि पूछा गया है, I P V four में कितने बिट हो सकते हैं या होते हैं? तो 32 बिट का होता है I P V four और I P V six one twenty eight bit का होता है। अगला क्वेश्चन जो काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से इनके क्वेश्चंस आप सभी को लगा कि मुझे शेयर करने चाहिए। देखो इस क्वेश्चन में पूछा गया लिब्रे ऑफिस में सेल सी वन, सी वन एक सेल एड्रेस है, में equal A one equal B one की वैल्यू क्या होगी? इन्होंने नीचे ऑप्शंस लिखे हैं, ए वन की वैल्यू आएगी या फिर बी वन की वैल्यू आएगी या फिर ट्रू और फॉल्स में से कुछ आएगा या फिर यस या नो में से आएगा। तो आइए इसको प्रैक्टिकल के साथ देखते हैं, तभी आपको समझ में आएगा बेसिकली इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया। एक बार क्वेश्चन दोबारा से आप देख लीजिए, इसमें दिया गया C one, C one cell address में अगर ये फॉर्मूला लिखा गया है A one equal B one, तो यहाँ पे हम A one equal B one लिखते हैं सी वन के अंदर। तो यहाँ पे हमने लिखा इक्वल और इसके बाद हम लिखते हैं A one equal B one, ये हमने लिखा। अब देखिए यहाँ पे ए वन और बी वन के अंदर कुछ वैल्यूज होनी चाहिए। अगर यहाँ पे मान लीजिए ए वन के अंदर टू है और बी वन के अंदर टू है तो उस केस में आएगा ट्रू।
और इन केस यहाँ पे अलग अलग वैल्यूज दिए हैं, जैसे ए वन के अंदर कोई डिफरेंट वैल्यू है और बी वन के अंदर कोई डिफरेंट वैल्यू, मींस अगर बराबर नहीं होंगे तो इस केस में आएगा फॉल्स। अगर हम यहाँ पे इंटरगेट करते हैं तो देखिए यहाँ पे ट्रू आ रहा है, क्योंकि अभी क्या है दोनों की वैल्यू नल है। यहाँ पे मैंने रखा ट्रू और जैसे नीचे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। तो क्या आता है, ट्रू या फॉल्स में से आएगा। तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जो कि कल के मीन सात अप्रैल 2021 ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और भी कई सारे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इन्होंने भेजे हैं, तो इनको मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। अगला क्वेश्चन भेजा है इन्होंने, विंडोज 10 में ऑल अपडेट्स को स्टॉप किया जा सकता है। तो आप बिल्कुल स्टॉप कर सकते हैं, इसे कुछ टाइम के लिए आप स्टॉप कर सकते हैं, बट ये परमानेंटली स्टॉप नहीं किया जा सकता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, विंडो 10 में सर्च बार नोटिफिकेशन एरिया की कौन सी साइड होता है? विंडो 10 में सर्च बार नोटिफिकेशन एरिया के किस साइड में होता है? तो नोटिफिकेशन एरिया कहाँ पे होता है? राइट हैंड साइड में। जो टास्क बार होता है हमारा, उसमें राइट हैंड साइड के एरिया को जहाँ पे टाइम और डेट दिखाई पड़ता है उसको हम बोलते हैं नोटिफिकेशन एरिया। और यहाँ पे पूछा गया सर्च बार नोटिफिकेशन एरिया के किस तरफ दिखाई देता है, तो ये हमारा जो टास्क बार होता है लेफ्ट हैंड साइड में दिखता है। तो इन्होंने आंसर भी लिखा था लेफ्ट, जो कि बिल्कुल सही दिया है। अगला क्वेश्चन है जो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप से पूछा गया है, मिस्टर एलन मैं कल पार्टी में जा रही हूं, कल नहीं आऊंगी, एक सही ईमेल सब्जेक्ट है। तो क्या अगर ऐसा कोई स्टेटमेंट लिखा गया है ईमेल के सब्जेक्ट लाइन में तो क्या वो सही स्टेटमेंट होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अगर ये एस या नो या ट्रू फॉल्स में पूछा गया होगा मे बी, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नो, मींस फॉल्स। ये स्टेटमेंट सब्जेक्ट लाइन के लिए सही नहीं है। सब्जेक्ट लाइन में किससे संबंधित आप ईमेल भेज रहे हैं उसका सब्जेक्ट लिखना होता है, जैसे एप्लीकेशन फॉर लीव या रिक्वेस्ट फॉर लीव, इस तरह का स्टेटमेंट सब्जेक्ट लाइन के अंदर लिखा जाना चाहिए अगर आपको लीव चाहिए या फिर छुट्टी चाहिए, तो यहाँ पे नो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में default font name Liberation serif होता है। ये मैंने कई बार बताया था। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन करते हैं तो यहाँ पे देखिए लिबरेशन सेरिफ होता है डिफॉल्ट फॉन्ट नेम, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्रू। और यहाँ पे अगर कैल्क पूछा गया होता तो वहां पे लिबरेशन सेंस होता है, याद रखिएगा। लिब्रे ऑफिस कैल्क में, जैसे यहाँ पे कैल्क में ओपन कर रहा हूं तो यहाँ पे देखिए डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या आ रहा है, लिबरेशन सेंस, तो दोनों में अलग अलग होता है, तो दोनों को याद रखिए, दोनों में कोई भी पूछा जा सकता है, जैसे कि यहाँ पे राइटर के बारे में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, कैपिटल लेटर्स में ईमेल करने का मतलब। ये क्वेश्चन पिछले कई सालों से लगभग ट्रिपल सी एग्जाम में देखने को मिल रहा है और कई बार मैंने अपने वीडियोस में बताया भी है। अगर आप पूरा का पूरा ईमेल कैपिटल लेटर्स में टाइप करते हैं तो उसका मतलब है कि आप चिल्ला रहे हैं, जैसा कि इन्होंने लिखा है, बिल्कुल सही आंसर दिया है और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे इन्होंने सेंड किए, काफी यूनिक क्वेश्चंस थे, इस वजह से मुझे लगा आप सभी के साथ शेयर करना चाहिए। तो अब आइए देखते हैं आज की क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन। आप तो सबसे पहला क्वेश्चन है, उबंटू में डिफॉल्ट ब्राउजर क्या है? सभी क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है, आप सभी इन क्वेश्चंस के राइट आंसर्स क्या हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिएगा।
आंसर्स थोड़ा सा हम जल्दी बताएंगे क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको अभी पेपर होगा, तो आप सभी को मेरी तरफ से all the best. Option A right answer हो जाएगा फायरफॉक्स। उबंटू जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है इसमें डिफॉल्ट ब्राउजर होता है फायरफॉक्स। अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में अधिकतम जूम नहीं है। यहाँ पे देखिए नहीं वर्ड यूज किया गया है, इसको आप जरूर ध्यान दीजिएगा। कई बार जब हम इस तरह के क्वेश्चंस देखते हैं तो इस वर्ड को हम इग्नोर कर देते हैं, जिसकी वजह से गलत आंसर मार्क कर देते हैं। लिब्रे ऑफिस कैल्क में अधिकतम फॉन्ट नहीं है या जूम परसेंट नहीं है, ऐसा पूछा गया है। तो अगर हम जूम परसेंट की बात करें तो कैल्क में मैक्सिमम जूम परसेंट होता है 400%, तो 200 भी हो सकता है, 300 भी हो सकता है, 400 भी हो सकता है, बट 500 नहीं हो सकता है। मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी 500। और अगला क्वेश्चन है, कौन सा नेटवर्क शहरों, देशों और दुनिया को जोड़ता है? कौन सा नेटवर्क शहरों, देशों और दुनिया को जोड़ता है? लैन, मैन, वैन या फिर वैन। VAN, वैन इसका फुल फॉर्म होता है virtual area network. Right answer हो जाएगा option C WAN, wide area network, जो कि शहरों, देशों और दुनिया को जोड़ता है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। लिब्रे ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्रू। आप सभी जल्दी जल्दी इन क्वेश्चंस के राइट आंसर्स कमेंट करते रहिए। ट्रू हो जाएगा, लिब्रे ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अगला क्वेश्चन है, अबेकस पहली मैकेनिकल कैलकुलेटर मशीन थी। यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है मैकेनिकल कैलकुलेटर, तो क्या ये सही होगा, मींस ट्रू होगा या फॉल्स? तो जी नहीं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। एक मैनुअल कैलकुलेटर मशीन थी, न कि मैकेनिकल कैलकुलेटर मशीन। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के मस्तिष्क के रूप में किसे जाना जाता है? बेसिक सा क्वेश्चन है, आप सभी को पता होना चाहिए। CPU mean central processing unit, जिसको कंप्यूटर का दिमाग या ब्रेन या मस्तिष्क कहा जाता है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कैल्क में मैक्स का मान क्या होगा जहां रेंज A1 colon A3 दिया गया है। मींस A1 colon A3 एक रेंज दी गई, इस बीच जितनी भी वैल्यूज होंगी, इस सेल रेंज के बीच में जितनी भी वैल्यूज होंगी उनमें से मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए मैक्स फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका सही फॉर्मूला क्या होगा? जब आप एक रेंज में कोई भी वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो इस फॉर्म में लिखना होता है हमें A1 colon A3। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। यहाँ पे इक्वल साइन लगा होना चाहिए इन सभी के पहले, अगर इनको हमें फॉर्मूला में अप्लाई करना है तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, मैक्स A1 colon A3। और अगला क्वेश्चन है, क्वासेंट फाइव कॉमा टू का मान क्या होगा? ये क्वेश्चन इस महीने भी लगातार कई बार पूछा गया, बट यहाँ पे वैल्यूज चेंज कर दी जाती हैं। तो अगर आप 5 को 2 से डिवाइड करते हैं तो इस केस में इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अगर आप डिवाइड करते हैं तो क्या आएगा? 2.5। बट अगर आपने यहाँ पे क्वासेंट फंक्शन अप्लाई करके रखा है तो ये क्या रिजल्ट देगा? सिर्फ इंटीजर वैल्यू लेता है, मींस पॉइंट से पहले जो भी वैल्यू होगी या नंबर होगा वो आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आएगा 2।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसी तरह से अगर यहाँ पे लिखा गया था सेवन कॉमा टू, तो उस केस में आप सेवन को टू से डिवाइड करते हैं तो आता है थ्री पॉइंट फाइव। इट मीन्स इसका रिजल्ट क्या होगा अगर आपने क्वोशेंट फंक्शन यहाँ पे अप्लाई किया तो आएगा थ्री। तो ये जरूर याद रखिए, क्वेश्चन काफी बार ट्रिपल सी एग्जाम में रिपीट हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, व्हाट्सएप पर किसी ग्रुप में कितने लोगों को जोड़ा जा सकता है या जोड़ सकते हैं? मैक्सिमम कितने लोगों को जोड़ सकते हैं? व्हाट्सएप के एक ग्रुप में अधिकतम कितने लोगों को जोड़ सकते हैं? ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, मैक्सिमम 256 यूजर्स को आप किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे प्रसिद्ध सोशल मीडिया कौन सा है? ये क्वेश्चन शायद कल भी पूछा गया था, कुछ लोगों ने हमें इस तरह के क्वेश्चंस भेजे थे, हालांकि मैंने डिस्कस नहीं किया था पेपर सोल्यूशन में। सबसे प्रसिद्ध सोशल मीडिया कौन सा है? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा फेसबुक, जो कि सबसे प्रसिद्ध सोशल मीडिया नेटवर्क है। अगला क्वेश्चन है जो कि इंटरेस्टिंग है, निम्न में लिब्रे ऑफिस का एक्सटेंशन है। निम्नलिखित में लिब्रे ऑफिस का एक्सटेंशन है ओटीपी, ओडीएफ, ओडीबी या फिर ओटी, ओएक्सटी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी OXT। ये लिब्रे ऑफिस एक्सटेंशन का फाइल फॉर्मेट होता है OXT, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। याद रखिए ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा यूनिक है। और अगला क्वेश्चन है, आईसी चिप का प्रयोग किस जनरेशन से प्रारंभ हुआ? आईसी चिप का प्रयोग किस जनरेशन से प्रारंभ हुआ? तो फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल हुआ था, सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर का और थर्ड जनरेशन में आईसी का। और अगर फोर्थ जनरेशन की बात करें तो VLSI, very large scale integration या फिर या फिर MSI का भी इस्तेमाल हुआ, मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, इन दोनों टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल हुआ। जबकि अगर हम फिफ्थ जनरेशन की बात करें तो ULSI, ultra large scale integration plus AI, fifth generation में इस्तेमाल होता है। तो ये भी आप याद रखिए, ये फोर्थ जनरेशन हो गया और ये हो गया हमारा थर्ड जनरेशन, ये हो गया सेकंड जनरेशन और फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब। तो यहां से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आई होप क्लियर हो चुका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, थर्ड जनरेशन में आईसी मींस इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल हुआ। अगला क्वेश्चन है, ई गवर्नेंस में बी टू बी क्या है? बी टू बी का फुल फॉर्म पूछा गया है। बी टू बी का फुल फॉर्म क्या होता है? Business to business. Right answer क्या हो जाएगा? Option A. इसी तरह से C to C, B to C, C to B, इस तरह के कई अलग अलग फॉर्मेट्स में फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, ट्विटर पर ट्वीट करने के लिए अधिकतम कितने कैरेक्टर का उपयोग कर सकते हैं? बेसिक सा क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मैक्सिमम 280 कैरेक्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट ये क्वेश्चन हाल ही में कुछ अलग अलग वैल्यूज के साथ में देखने को मिला है, जहां पे 280 का ऑप्शन नहीं होता है और वहां पे सिर्फ 140 का ऑप्शन रहता है। तो इन केस अगर वहां पे टू फोर, टू एटी का ऑप्शन नहीं दिया गया तो उस केस में आपको 140 मार्क करना है, क्योंकि 280 से पहले लिमिट थी 140। तो ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में देखने को मिला है जिसमें 280 का ऑप्शन नहीं दिया गया था। जिस जिन लोगों ने इसको रिपोर्ट किया कई बार मेंशन करके बताया कि सर इसमें 280 का ऑप्शन नहीं दिया गया था ऑप्शन में, तो याद रखिए ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। लाइनक्स एक ओपन सोर्स एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। लाइनक्स एक ओपन सोर्स एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। देखिए इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। लाइनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ये तो यहां तक सही है, बट ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। ये क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर, क्योंकि लाइनक्स क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम, और ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होते हैं? सिस्टम सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आते हैं। तो अगर आपने इसको रफली रीड किया तो हमेशा आप ट्रू मार्क करेंगे, बट इसको आप सही से रीड करेंगे तो ये होगा फॉल्स, क्योंकि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, ओपन सोर्स है बट ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, UIDAI का पूर्ण रूप क्या है? UIDAI क्या जारी करता है? आधार कार्ड। एग्जाम में कई बार पूछा गया आधार कार्ड किसके द्वारा जारी किया जाता है, आधार कार्ड में कितनी संख्याएं होती हैं, इस तरह के क्वेश्चंस भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप सब तैयार करके जाइएगा। ऑप्शन बी राइट आंसर है, unique identification authority of India. Option B right answer हो जाएगा, UIDAI का पूर्ण रूप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर को आईपी की आवश्यकता किसमें होती है? कंप्यूटर को आईपी की आवश्यकता किस प्रकार के नेटवर्क में होती है? लैन, मैन, इंटरनेट या फिर उपरोक्त सभी। ये भी थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है। आप किसी भी नेटवर्क से अगर आप अपने कंप्यूटर को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आईपी की आवश्यकता होती है। दिमाग में याद रखिएगा, किसी भी नेटवर्क, चाहे वो लैन हो, मैन हो, इंटरनेट हो, किसी भी टाइप के नेटवर्क से अगर आप अपने सिस्टम को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आईपी एड्रेस की रिक्वायरमेंट होती है, ताकि उस नेटवर्क पे आपके सिस्टम को यूनिकली आइडेंटिफाई किया जा सके। इसकी वजह से आईपी एड्रेस की आवश्यकता होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसके उपयोग से हम इनपुट को आउटपुट में बदलते हैं? किसके उपयोग से हम इनपुट को आउटपुट में बदलते हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रोसेसर। आप सभी जल्दी जल्दी इन क्वेश्चंस के राइट आंसर्स कमेंट करते रहिए। लिब्रे ऑफिस में स्प्रेडशीट क्या है? लिब्रे ऑफिस में स्प्रेडशीट क्या है? तो लिब्रे ऑफिस में स्प्रेडशीट को क्या बोलते हैं? Calc. Option B right answer हो जाएगा। और वर्ड प्रोसेसर क्या है? राइटर होता है। प्रेजेंटेशन किस नाम से जानते हैं लिब्रे ऑफिस में? इंप्रेस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में प्रति वर्कशीट पंक्तियों मींस रो की अधिकतम संख्या क्या है? कितनी नंबर ऑफ रो हो सकती हैं? तो आप अगर सीट देखते हैं तो यहाँ पे रो और कॉलम्स किसको बोलते हैं, इसमें भी कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो याद रखिए जो वर्टिकल होता है जैसे ए बी सी, ये क्या होते हैं? कॉलम्स होते हैं। और रो क्या होता है? इस तरह से हॉरिजॉन्टल फॉर्म में होती है। रो हमेशा कहाँ से स्टार्ट होता है? वन से स्टार्ट होता है। ये वन से स्टार्ट होता है और यहाँ पे पूछा गया अधिकतम संख्या मींस अधिकतम कितनी रो हो सकती हैं। मैंने कई बार अपनी क्लासेस में बताया, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा 1048576 अधिकतम रो हो सकती हैं लिब्रे ऑफिस कैल्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में प्रति वर्कशीट में कॉलम की अधिकतम संख्या कितनी होती है? कॉलम ए बी सी डी जैसे स्टार्ट होता है तो इसमें अधिकतम कितने कॉलम्स हो सकते हैं? ऑप्शन सी राइट आंसर है, मैक्सिमम 1024 कॉलम्स होते हैं। यहां से कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। अगला क्वेश्चन भी इंटरेस्टिंग है, ये क्वेश्चन हाल ही में ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा भी गया है। लिब्रे ऑफिस में प्रति वर्कशीट सेल्स की अधिकतम संख्या क्या है, कितनी नंबर ऑफ सेल्स हो सकती हैं? तो 1048576 जो हमने बताया था ये होता है टोटल नंबर ऑफ रो। इसको आप मल्टीप्लाई कीजिए 1024 से, आपको मिल जाएगा टोटल नंबर ऑफ सेल्स कितनी होती हैं। आप इन दोनों वैल्यूज को मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं। बट इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये रिजल्ट आपको मिल जाएगा ऑप्शन सी, इतनी नंबर ऑफ सेल्स होते हैं लिब्रे ऑफिस कैल्क की सीट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में एक सेल में अधिकतम वर्ण की संख्या क्या है? किसी एक सेल में अधिकतम कितने कैरेक्टर इनपुट कर सकते हैं? लिब्रे ऑफिस में एक सेल में अधिकतम कितने वर्ड मींस कैरेक्टर इंसर्ट कर सकते हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। तो राइट आंसर है ऑप्शन डी बत्तीस हजार सात सौ सड़सठ मैक्सिमम कैरेक्टर आप किसी एक सेल में इनपुट कर सकते हैं या इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में अधिकतम जूम क्या है? तो राइटर में मिनिमम जूम क्या होता है? 20%। राइटर और कैल्क दोनों में मिनिमम जूम क्या होता है? 20%। बट राइटर में मैक्सिमम जूम होता है 600% और कैल्क में मैक्सिमम जूम होता है 400%। अगर हम इंप्रेस की बात करें तो मिनिमम जूम होता है 5% और इंप्रेस में मैक्सिमम जूम होता है 3000%। तो ये जरूर याद रखिए, अक्सर ये ट्रिपल सी एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। मिनिमम जूम राइटर और कैल्क दोनों में इक्वल होता है 20%। तो पूछा गया अधिकतम जूम क्या है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी 600%। अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2010 में इंडिया के लिए कौन सा ब्राउजर लॉन्च किया गया? जुलाई 2010 में इंडिया के लिए कौन सा ब्राउजर लॉन्च किया गया? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एपिक ब्राउजर, जिसको जुलाई 2010 में इंडिया के लिए लॉन्च किया गया था। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा।
ओके, तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। जिनका भी आज एग्जाम है या फिर आने वाले दिनों में एग्जाम है, आप सभी को मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट। बट आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप अपने एग्जाम के बाद हमारे वीडियोस के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए आपका एग्जाम कैसा हुआ और हमारे चैनल के माध्यम से आपको कितनी हेल्प मिली, हमारे वीडियोस से आपको कितने क्वेश्चंस ट्रिपल एग्जाम में मिल रहे हैं या फिर आपको कितनी हेल्प मिल रही है। आपका एक छोटा सा फीडबैक हमें अपनी क्वालिटी इंप्रूव करने में मदद करता है। प्लस जो लोग हमारे साथ जुड़ते हैं उनको भरोसा होता है, पता होता है कि यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं या फिर यहाँ से हमें ट्रिपल एग्जाम क्वालिफाई करने में हेल्प मिलती है। तो एग्जाम के बाद प्लीज़ आप थोड़ा सा टाइम निकालें और इतना एक हमारे लिए रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको हमारे वीडियोस के माध्यम से कितनी हेल्प मिली। और अगर आपको 1 2 3 4 कुछ क्वेश्चंस याद रहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप नंबर पे सेंड कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर हमारा यहाँ पे दिया हुआ है, या फिर आप चाहें तो gyanXp मोबाइल ऐप में चैट सेक्शन में जाइए और वहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस को टाइप करके सेंड कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप हमारी वेबसाइट gyanxp.com से प्रैक्टिस करते रहिए। इस तरह के बहुत सारे कई हज़ार क्वेश्चंस हमने अपनी वेबसाइट के ऊपर अपलोड करके रखे हैं। तो आप होम पेज पे जाइए, वहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दो ऑप्शंस मिल जाएंगे। जिस लैंग्वेज में आप मॉक टेस्ट देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। तो बस आज की इस क्लास में इतना ही। एक बार फिर से आप सभी को ऑल द बेस्ट. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में शाम को 7 बजे। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.